आपने ये कहावत सुनी होगी कि जैसा खाओ अन्न वैसा होवे मन। पदार्थ तंत्र के लिए मैंने बहुत सी वीडियोस दी हैं जिसमें घर के मसालों में कितनी चमत्कारी प्रभाव देखने को मिल सकते हैं उसके बारे में जानकारी आपसे मैंने शेयर की है। आज की वीडियो भी उसी का ही एक हिस्सा है। आज हम एक ऐसे मसाले की बात करेंगे जो घर घर में मौजूद है। हींग की बात आज मैं करने वाली हूँ। हींग एक ऐसा पदार्थ है जो आपके किसी भी कार्य को बहुत ज़्यादा पावर देता है, बहुत ज़्यादा शक्ति दे देता है। आपके किसी भी कार्य को होने में अगर आपको कष्ट महसूस हो रहा है, आपका कोई कार्य नहीं बन रहा, आपको लगता है कि आपके कार्यों में विघ्न आता है और बनते बनते काम रुक जाते हैं, तो आज का ये उपाय आपके लिए ख़ास हो सकता है। अगर किसी को संकटों ने चारों तरफ से घेर रखा है, अगर कोई भी कार्य आसानी से पूरा नहीं होता, तो हर रोज़ अपने घर में एक चुटकी हींग लेकर ये प्रयोग आप कर सकते हैं। वैसे तो सब्जी का स्वाद बढ़ाने के साथ ही हींग के और भी बहुत से फ़ायदे हैं। हींग हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत चमत्कारी प्रभाव डालती है। अगर आपका कोई भी कार्य नहीं बनता है, सफलता आपके लिए बहुत बड़ा एक विषय है, आप चाहते हैं कि आप जीवन में सफल हों, तो आपने ये प्रयोग करना है। आपने हींग लेनी है और इसके साथ साथ कपूर लेना है। दोनों को आप टुकड़ों में लें। दोनों टुकड़े जब आप लेंगे तब आपने क्या करना है, इसे एक दिए में डाल लें। आपने मिट्टी का दिया लेकर थोड़ा सा टुकड़ा कपूर का और थोड़ा सा टुकड़ा हींग का डालना है और आप इसे जला दें। जलाकर आपने इसे अपने साउथ वेस्ट डायरेक्शन में रख देना है। इसको जलाने से 21 दिन तक आप इसको लगातार करते रहें। 21 दिन तक इसको जलाने से आप देखेंगे कि आपके घर में बाधाओं का आना कम हो गया है, आपको रास्ते दिखाई देने लगे हैं, मुश्किलें कम हो गई हैं और आपको लगेगा जैसे जीवन में वो चीज़ें अब जो बहुत मुश्किल लगती थी आसान लगने लगी हैं। इसके साथ साथ किसी भी नए कार्य को शुरू करने के लिए अगर आपने जाना है, किसी इंटरव्यू के लिए जाना है, काम को आप सफल करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको घर से निकलने से पहले हाथ में चुटकी भर हींग ले लें। फिर आप मुख्य द्वार के पास पहुंचते ही अपने माथे के ऊपर से तीन बार इसको घुमा लें। आप देखेंगे कि जैसे ही आप इसको घुमाएंगे आपको एक अच्छा प्रभाव दिखने लगेगा। शरीर से जो भी नकारात्मक विचार हैं वो दूर चले जाएंगे और इसको तीन बार आप एंटी क्लॉकवाइज घुमाकर उत्तर दिशा की ओर फेंक दें। अब बिना पीछे देखे आगे बढ़ जाएं, आपका काम हर हाल में बनेगा। अगर किसी व्यक्ति को लगता है कि उसके घर में बहुत ज़्यादा नकारात्मकता है, घर से नकारात्मकता जाती ही नहीं, किसी भी व्यक्ति की नज़र लग जाती है, घर में कोई ना कोई आपको ऐसा लगता है जैसे बुरी चीज़ें घूम रही हैं और मन में भय बना रहता है, घर में आपको नेगेटिव वाइब्स महसूस होती हैं, तो ऐसे में एक उपाय बताने वाली हूँ जो बहुत ही लाभदायक है। आप इसे ज़रूर करके देखें।
पाँच ग्राम आप हींग ले लें और पाँच ग्राम आपने कपूर लेना है। कपूर और हींग दोनों ही आपने पाउडर फॉर्म में लेने हैं। पाउडर इनका लेना है, इनके टुकड़े नहीं लेने, पाउडर लें आप। और इसके साथ साथ पाँच ग्राम काली मिर्च लेनी है। पाँच ग्राम काली मिर्च भी आप पाउडर बना लें। इन तीनों चीज़ों का पाउडर बनाकर इसे आपने तीन हिस्सों में बांट लेना है, क्योंकि इस प्रयोग को आपने तीन दिन तक करना है। अब तीन हिस्सों में बांटे हुए जो भी पाउडर है उसको भी आप तीन हिस्सों को आगे दो दो हिस्सों में बांट लें, क्योंकि एक हिस्से को आप सुबह जलाएंगे और दूसरे हिस्से को आप शाम को जलाएंगे। तो इस तरह से छः बार ये प्रयोग हो जाएगा। पंद्रह ग्राम पाउडर है, पहले तीन हिस्सों में डिवाइड कर लें, उसके बाद हर एक हिस्से को दो में डिवाइड कर लें। आपने तीन दिन तक इसका प्रयोग करना है। आपने सुबह और शाम इसे जलाना है। आप अगर अपने घर के साउथ वेस्ट डायरेक्शन में इसे जलाएंगे तो बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। किसी भी कटोरी में या चम्मच में आप छोटा सा ये जो पाउडर का हिस्सा है उसे डालें और इसमें आप जला लें इसको। इसको जलाना बहुत आसान है, अपने आप ही इसमें जो आग है वो पकड़ लेती है, क्योंकि कपूर डाला हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको और आपके घर से बुरी नज़र बिल्कुल दूर चली जाएगी। अगर किसी ने कुछ किया है, बुरी शक्ति है, अगर किसी प्रकार की कोई भी नज़र है तो इस उपाय से उसका प्रभाव बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो आप भी इसे आजमा कर ज़रूर देखें। हींग अपने आप में बहुत शक्तिशाली है। हींग अपने आप में पदार्थ तंत्र का बहुत बड़ा हिस्सा है। हींग से वो उपाय किए जा सकते हैं जो किसी भी पदार्थ से नहीं किए जा सकते। हींग की सुगंध जब आप देखेंगे तो कितनी तीखी होती है, इसलिए हींग का प्रयोग तंत्र विद्या में भूत प्रेत की बाधाओं को शांत करने के लिए भी किया जाता है। इसके अलावा इसका प्रयोग नकारात्मक ऊर्जा को ख़त्म करने के लिए किया जाता है। तो इसलिए आप इसको छोटा सा उपाय मत समझें, ये बड़ी बड़ी बाधाओं को दूर कर सकता है। तो इस प्रकार से पदार्थ तंत्र की आज एक और औषधि की हमने बात की है जो आपके जीवन से विघ्न दूर कर सकती है, जो आपके जीवन से परेशानियां दूर कर सकती है, आपके जीवन से मुश्किलों को कम कर सकती है। छोटे-छोटे उपाय हैं। पदार्थ तंत्र बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, बहुत बड़ा विषय है। इसको करने मात्र से आप अपने जीवन से बहुत सारी दिक्कतें, परेशानियां और मुश्किलें दूर कर सकते हैं और अपने जीवन को सुखद और सरल कर सकते हैं। तो कितनी आसान तरीके से अगर आपके जीवन से समस्याओं का अंत होता है तो पदार्थ तंत्र के इन उपायों को अपना कर ज़रूर देखें। आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दें, शेयर करें ताकि लोगों को फ़ायदा हो सके और इसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।